Good morning viewers, have a beautiful day. So कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे हो और अपनी अपनी पढ़ाई अच्छे से कर रहे हैं। मेरा नाम श्री है और मैं DSSSB की प्रिपरेशन करती हूँ और मैं अपनी प्रिपरेशन जर्नी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। सो, आज का मेरा पहला स्लॉट है history as usual, and history का भी मैं रिवीजन कर रही हूँ। और हिस्ट्री और ज्योग्राफी, इंडियन पॉलिटी, इन सब के जो नोट्स हैं मैं गौरव सिंह घाणेराव के चैनल से गौरव सर से पढ़ रही हूँ और उन्हीं की क्लासों से मैं नोट्स बना रही हूँ। इंडियन ज्योग्राफी और वर्ल्ड ज्योग्राफी भी उन्होंने अब अपने यूट्यूब चैनल पर करवा रखी है। सो आप में से अगर किसी को पढ़ना है तो आप उनकी क्लासेस देख सकते हैं। और मैं यहाँ कोई ऐड नहीं कर रही ना, मैं मैं सिर्फ जो मुझे पर्सनली अच्छा लगता है, सो जो मुझसे पूछते हैं कि आप कौन से सर से, मैम से, किस चैनल से पढ़ते हो, तो बस मैं उन्हीं के लिए बता रही हूँ कि मैं गौरव सर से क्लासेस लेती हूँ। सो हिस्ट्री का मेरा स्लॉट हो रहा है और आज मैंने पढ़ी थी क्रांति अठारह सौ सत्तावन की। सो, जो देखिए DSSSB का जो वैसा सिलेबस तो आ, बता नहीं रखा, लेकिन जो क्वेश्चंस हैं जो लास्ट ईयर पेपर्स में देख के जो मैंने सब्जेक्ट डिसाइड किए थे, तो बस मैं वही वही पढ़ती हूँ, मैं इसे एक्स्ट्रा बिल्कुल भी नहीं पढ़ रही। देखिए, सबसे पहले हमें ये जानना ज़रूरी होता है कि हमें पढ़ना क्या है और हमें छोड़ना क्या है। तो जब भी आप पढ़ने बैठो तो सबसे पहले ये देखना कि लास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर में किस टॉपिक से कितने क्वेश्चंस आ रहे हैं और किस टॉपिक से बिल्कुल भी नहीं आ रहे। सो, जहाँ पे बिल्कुल भी नहीं आ रहे उनको टाइम ना दे, उससे बेहतर है कि आप उन टॉपिक को टाइम दे जहाँ से क्वेश्चन बन रहे हैं। और जिन्होंने पढ़ाई शुरू नहीं की है तो उनसे मैं बार बार ये कह रही हूँ कि अब और टाइम नहीं है, कहीं आप ये वेट कर रहे हो कि नहीं पहले फॉर्म सबमिट करवाएंगे उसके बाद में हम पढ़ना शुरू करेंगे। और टी जी टी और पी आर टी के लिए मैं यही कह रही हूँ कि आप अच्छे से आप तैयारी शुरू कर दो। देखिए, जो दो तीन महीने हैं यहाँ पे आप अपनी नींद, अपना फ़ोन, इन सब को छोड़कर और अपनी किताबों से दोस्ती कीजिए, क्योंकि कहते हैं ना किताबें कभी धोखा नहीं देती, सच में नहीं देती। सो, बस हिस्ट्री और ज्योग्राफी का मेरा स्लॉट हो चुका था। उसके बाद में अब मैं पढ़ रही हूँ हिंदी, और हिंदी की जो क्लासेज है वो भी मैं गौरव सर की क्लासेस से ले रही हूँ और इंग्लिश ग्रामर भी मैं उन्हीं के चैनल से ले रही थी।
आप डेली अपना एक टारगेट जो है डिसाइड कीजिए। सुबह उठते ही आप सबसे पहले आ, मैं हर वीडियो में कहती हूँ कि डेली अपना टारगेट डिसाइड कीजिए। अगर आप डेली अपने टारगेट को अचीव कर लेते हैं ना, तो यकीनन यकीनन आप वो सपना जो आप दिन रात देखते हो वो आप अचीव कर सकते हैं। तो छोटे छोटे टारगेट डिसाइड कीजिए दिन में। देखिए, जितना हम बड़ा टारगेट डिसाइड करते हैं ना, फिर हमारा माइंड जो है ना वो पहले ही थक जाता है। तो इस माइंड को भी थोड़ा सा बेवकूफ़ बनाना ज़रूरी होता है। और दिन में डेली छोटे छोटे टारगेट बनाइए और मंथली जो टारगेट है वो आप बड़ा बनाइए। हर दिन जब आप डेली टारगेट को पूरा करेंगे तो जब वीक जाएगा तो आपको उसकी आदत हो जाएगी। एक वीक दो वीक चले जाएंगे ना तो आपको उसकी आराम से आदत हो जाएगी, आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपने अपना टारगेट कब पूरा कर लिया। हाँ, शुरू शुरू में आपको थोड़ी बहुत दिक्कतें आएगी, लेकिन उन्हीं से तो उन्हीं से तो आपको अपनी प्रॉब्लम सॉल्व करके और उस टारगेट को अचीव करना है जो आपने सुबह उठ के ही बनाया था। बस रात होने से पहले, सोने से पहले, चाहे कुछ भी हो जाए, वो टारगेट आप पूरा कीजिए। मैंने एक आई ए एस का इंटरव्यू देखा था, तो उनसे पूछा गया था कि आपकी जो ये सक्सेस है ये आपको कैसे मिली, तो उन्होंने एक ही बात बताई थी कि मैं अपना डेली टारगेट बनाता था और जब तक वो डेली टारगेट नहीं बन जाता, चाहे अगले दिन सुबह सूरज ही ना निकल जाए, लेकिन जब वो टारगेट पूरा होता था मैं तभी रेस्ट करता था। तो देखिए, ऐसे आसानी से तो कोई आई ए एस, I P S कुछ नहीं बनता। आजकल तो कोई भी नॉर्मल सी जॉब भी इतनी आसानी से नहीं मिलती। तो इसीलिए डेली टारगेट बनाइए और उस टारगेट को अचीव करिए। देखिए, मैं भी सुबह उठ के, जब मैं सुबह उठती हूँ तो मैं ही सोचती हूँ आज जो मेरा जो टारगेट है वो मुझे कैसे भी करके अचीव करना ही है। और जब रात को वो पूरा होता है तभी मैं सोने जाती हूँ, चाहे एक बज जाए चाहे दो बज जाए। जो अपना डेली टारगेट बना के उन्हें पूरा करते हैं उन्हें तो पता है कि कितना सुकून मिलता है जब हम रात को सोने जाते हैं और अपना पूरा दिन सोचते हैं कि हाँ, आज जो टारगेट बनाया था वो अचीव कर लिया। और जो ये नहीं करता उनसे मैं यही कहूँगी, एक बार आप ज़रूर बनाइए और उस रात आप तभी सोइए जब आपका टारगेट पूरा हो जाए। सो, यहाँ पे मेरा टारगेट हो चुका था पूरा और सच में ये बहुत सुकून मिलता है यहाँ। And thanks for watching. And आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिए, कमेंट ज़रूर करिए। Thank you. मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। Stay safe, stay healthy and be positive.